असलाम वेलेकुम वालकम टू माय यूट्यूब चानल लर्निक बद मैं है कैसे हैं आप सब ब्लोग उम्मीद करती हूं आप सब ब्लोग ठीक होंगे बिना टाइम वेस्ट किया हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं तो देस्ट टॉपिक इस हाओ कें यू साथ पिक्चर अज से क्रीन सेवर ओन यूर पीसी सो स्टार्ट करते हैं लेकिन इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और मेरे वीडियो का राइक करना मत भूलियागा First of all you have to right click on your PC Right click करने पर आपको इस तरह से optional list नज़र आएगी Here you have to choose last option personalize Personalize पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से settings नज़र आएगी At the left side you can see third option lock screen आपको इस पर क्लिक करना है जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से settings appear हो जाएगी नीचे करने पर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि last पर लिखा हुआ है Screen saver settings आपको यहाँ पर क्लिक करना है उसके बाद इस तरह से आपके पास dialogue box आजएगा आपको यहाँ screen saver पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको चूज करना है photos का option Then आपको settings में जाना है And then click on the browse और यहाँ से आपको वो folder चूज करना है जो आप चाहते हैं कि आप screen saver पर शूज हो जिस folder में आपकी picture परी हुई है Suppose अगर मैं यहाँ से यह folder चूज करती हूँ And then okay And then you have to click on the save अगर आप देखना चाहते हैं कि आपका screen saver किस तरह से show होगा Then click on the preview So इस तरह से आप देख सकते हैं कि आपने जो picture लगाई है वो किस तरह शूज होगी Then folder चूज करने के बाद आपको ok कर देना है यह एक easy सा method था जिससे आप photo को screen saver के तोर पे लगा सकते हैं I hope आप लोग को समझ आ गई होगी अगर कोई question है तो comment में जुरू पूछेगा और अगर मेरे वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करें मेरे चैनल को subscribe करें और अपने friends के साथ share करें ताकि उनकी भी कुछ help हो जाए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब ते के लिए अला हाफेज